दोस्तों एक वीडियो मैंने बनाया था Jio Smart FSM पे, जहां पे आप अपने घर से ही मोबाइल से कॉल पे बात करके ऑनलाइन पैसे कमा रहे थे, और भी जियो जैसे ब्रांड कंपनी से। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको कॉल पे बात करनी है, कैसे आपको पैसे मिलते हैं, कितना देर बात करोगे तो कितना आपको पैसे मिलेंगे, क्या क्या आपको ध्यान रखना है, कॉल से कॉल को अटेंड करना है, कॉल से कॉल को अटेंड नहीं करना है, पेमेंट आपको कैसे मिलते हैं, पेमेंट प्रूफ वगैरह टोटल कुछ आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। काफी समय से बहुत सारे आप लोग के कमेंट आ रहे थे, बोल रहे थे कि भाई एक डेडिकेटेड वीडियो बनाओ कि पैसा मुझे कैसे मिलता है, कॉल पे बात कैसे करना है, इस पे एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए। तो आज का वीडियो डेडिकेटेड फॉर you. दोस्तों जिनको नहीं पता उनको बता दूं, Jio Smart FSM एक प्ले स्टोर का एप्लीकेशन है, ये वाला एप्लीकेशन। इसमें जब आप लॉग इन कर जाओगे तो यहीं पे देखने को मिल जाएंगे बहुत सारे कॉन्टैक्ट आपको देखने को मिलेंगे, जैसे उनका नाम और उनका मोबाइल नंबर। नीचे में देखोगे तो अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी उनका शो हो रहा और बगल में ही आपको कॉल का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, एक एक करके सभी को कॉल करना है और कॉल पे बात करके आप पैसे कमाने वाले हो। और भी हिंदी में आपको बात करना है, आप अपने लोकल लैंग्वेज में बात कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे आप बात क्या करोगे, तो दोस्तों यहाँ पे जितने सारे कॉन्टैक्ट आपको दिख रहे हैं, ये सारे वो कॉन्टैक्ट है जिन्होंने अपने मोबाइल नंबर पे रिचार्ज नहीं किया है। तो अब आपको कॉल करना है, कॉल करके आपको सबसे पहले उनको विश करना है गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून। उसके बाद में अपना इंट्रो आपको बताना है, फिर उनको बोलना है कि सर आपने अपना मोबाइल पे रिचार्ज नहीं किया, आप जल्द से जल्द रिचार्ज कर ले। उनको प्लान के बारे में भी बताना है। इसके लिए सबसे पहले तो आपको बेसिक जो भी जियो का प्लान है उसको आपको जानना पड़ेगा। आप जियो के जो भी प्लान है रिचार्ज के बारे में उसके बारे में जान लो, ताकि कस्टमर आपसे पूछे तो उसको भी आप बता सको। और उसके बाद में यही आपको करना है, मोटिवेट करना है कस्टमर को मोबाइल पे रिचार्ज करने के लिए। अब वो रिचार्ज करे या ना करे उनकी मर्जी, बट आपको मोटिवेट करना है। अब रिचार्ज कर लेगा तो ज़्यादा पैसा आपको मिलेगा और रिचार्ज नहीं भी करेगा तो भी आपको पैसे मिलेंगे। वो कैसे, तो उसी का एक ट्रिक आपको बताने वाले हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके सामने मैं कॉल पे बात करके अर्निंग करके टोटल कुछ बताने वाला हूं कि कैसे कैसे आपको क्या करना है। तो बिना देरी किए डायरेक्टली वीडियो को शुरू करते हैं। मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली एप्लीकेशन पे आ जाते हैं और अपना आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेते हैं। देख लो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप गलती क्या करते हो, देखो यहाँ पे बेसिक प्रोग्राम के बारे में सबसे पहले जान लो। अगर लीड पे मैं क्लिक करूँ, लीड पे क्लिक करने के बाद में तीन प्रोग्राम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जैसे स्टे कनेक्टेड, स्टे कनेक्टेड और रिचार्ज रिमाइंडर। अब यहाँ पे तीनों का मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। स्टे कनेक्टेड का मतलब क्या है कि उनके मोबाइल में रेगुलरली रिचार्ज रहता है, लेकिन दो तीन दिन से कुछ ही समय पहले से उनका मोबाइल में अभी रिचार्ज नहीं है। रिचार्ज रिमाइंडर का मतलब क्या है, ऐसे कस्टमर जो लंबे समय से अपना रिचार्ज नहीं किए हैं, तो वैसे कॉन्टैक्ट देखने को मिल जाएंगे। आप लोग गलती क्या करते हो, रिचार्ज रिमाइंडर में जाते हो और कॉल करते हो और वहां से पैसे कमाते हो।
एक गलत तरीका है, इससे आपका अर्निंग तो होगा लेकिन जितना ज़्यादा आपका अर्निंग हो सकता है उतना पैसे आप नहीं कमा पाओगे। मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, आपको क्या करना है, स्टे कनेक्टेड वाले पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद में जितने कॉन्टैक्ट देखने वो मिल जाएंगे, वो कॉन्टैक्ट आप देख लो। अब आपको क्या करना है, सपोज इसको कॉल करना है तो इसको कॉल पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में तुरंत आपको कट कर देना है। उसके बाद आप देखोगे तो आपको ये वाला सेक्शन देखने को मिल जाएगा। फिर आप क्या करो, उनका जो कॉल है not reachable पे आप सेलेक्ट कर लो और उसको सबमिट कर देना। फिर उसके बाद क्या होगा कि ये वाला कॉन्टैक्ट चल जाएगा not reachable पे। देख लो ये वाला कॉन्टैक्ट अब लीड से हट चुका है, स्टे कनेक्टेड से अब not reachable पे जाकर के पहुंच चुका है। अब क्या होगा, ये कस्टमर क्या है कि एक दो दिन के अंदर में जैसा ही वो अपना मोबाइल रिचार्ज कर लेता है तो वो आपका काउंट हो जाएगा और उसका पैसा फिर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ऐसे करके एक ट्रिक यूज करोगे तो बिना कॉल पे बात किए भी आप पैसे कमा लोगे। स्टे कनेक्टेड का पॉलिसी ही यही है कि आप कस्टमर से कितना भी बात करो, बस बात करो। उसके बाद क्या है कि कस्टमर जैसे ही दो तीन दिन चार पाँच दिन के अंदर में वो रिचार्ज कर लेता है और महीने में मात्र 25 रिचार्ज आपका कंप्लीट कर लेता है, तो हर एक कॉल पे आपको यहाँ पे पैसे मिल जाते हैं। तो ये पॉलिसी का यूज करके आप यहाँ से पैसे कमा सकते हो स्टे कनेक्टेड से भी। रिचार्ज रिमाइंडर से क्या है कि आपको मिनिमम 40 सेकंड तो बात करनी है, उसके बाद में कस्टमर रिचार्ज कर लेता है तो उसके बदले आपको पैसे मिलते हैं। ऐसे ही देखोगे तो फॉलो अप का एक सेक्शन देखने को मिलेगा, not reachable का, इंटरेस्टेड का, जो मेन सेक्शन आ जाता है यहाँ पे इंटरेस्टेड का। अगर हम इंटरेस्टेड पे क्लिक करें तो यहाँ पे भी आपको कॉन्टैक्ट देखने को मिल जाएंगे। वैसे कॉन्टैक्ट जिनको आपने कॉल किया, कॉल करने के बाद उधर से पॉजिटिव रिस्पॉन्स आए हैं। अब वो क्या है कि शाम तक ही या फिर दूसरे दिन तक वो अपने मोबाइल में रिचार्ज कर लेते हैं। जैसे ही वो ऐसा काम डन कर लेते हैं तो आपको पचास रुपये पर एक कॉल पे यहाँ पे मिल जाते हैं। ऐसा ही फॉलो अप, not reachable और भी बहुत सारे सेक्शन देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको बता देता हूँ किसको फॉलो अप में डालना है, किसको not reachable में डालना है और किसको इंटरेस्टेड में डालना है। जैसे ही कस्टमर को आपने कॉल किया और उसका कॉल स्विच ऑफ है या फिर उसने उठाया ही नहीं, तो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, उसके कॉल को फॉलो अप में आप डाल सकते हो। फिर क्या है कि नेक्स्ट टाइम फिर से आप उसको कॉल कर लेना और जैसा ही वो अपना मोबाइल में रिचार्ज कर लेता उसका पैसा आपको मिल जाएंगे। Not reachable तो पहले ही आपको बताया कि आपने कॉल किया, उससे बात किया, लेकिन आपको वहाँ से कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आया या फिर कुछ इस टाइम कंफ्यूजन टाइप का है, तो उसको not reachable में आप डाल देना। इंटरेस्टेड में क्या कि आप श्योर हो कि ये बंदा रिचार्ज करेगा ही करेगा, वैसे कॉन्टैक्ट डालने के बाद में जैसा ही वो रिचार्ज कर लेता है पर एक कॉल पे आपको पूरे पचास रुपए मिल जाते हैं। अब दोस्तों ये तो एप्लीकेशन की बात रहे, लेकिन ऐसे डायरेक्टली आप कॉल पे बात नहीं कर सकते हो। जिनको नहीं पता बता दूं, सबसे पहले आपको करना पड़ेगा Registration, क्योंकि एप्लीकेशन को जब आप इंस्टॉल करोगे यूजर नेम पासवर्ड मांगेगा और लॉगिन का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, Registration का ऑप्शन आपको वहां पे देखने को नहीं मिलेगा।
Registration करने के लिए आपको इसके ऑफिशियल पेज पे जाना होगा, जियो के ऑफिशियल पेज पे, जिसका लिंक दे दिया हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और वहाँ पे जा करके रजिस्टर करना है। रजिस्टर कैसे करोगे तो उसके लिए हमारा पुराना वाला वीडियो देख लो, स्टेप बाय स्टेप टोटल कुछ आपके सामने में करके बताया हूँ। हर एक चीज़ को क्या आपको करना है क्या नहीं करना है, फुल डिटेल आपको पुराने वाले वीडियो में मिल जाएगा। तो उस वीडियो का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, और ज़्यादा डिटेल चाहिए, पेमेंट प्रूफ चाहिए तो वो आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा, आप कमेंट करके मुझे बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।